हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज का वीडियो होने वाला है how to watch Marvel movies and series in order phase four. तो अब तक के Phase-1, 2 और 3 के वीडियोस में ऑलरेडी बना चुका हूँ, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। अगर आपको Phase-4 को प्रॉपरली समझना है तो पहले वो तीन वीडियोस को चेकआउट कर लो तो आपके लिए बेटर रहेगा। और अगर ऑलरेडी आप Phase-3 तक की वीडियोस देख के Phase-4 की वीडियो के लिए तरस रहे थे तो वीडियो यहाँ पे आपके सामने हाजिर है। अब तक का जितना भी काम मैंने ये पूरा Marvel Cinematic Universe के ऊपर किया है वो अगर आपको वाकई में अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पे आप फर्स्ट टाइम आए हो और फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को हिट करके ऑल पे क्लिक कीजिए, क्योंकि इसी तरह के अलग-अलग अपडेट्स आपको इस चैनल पे देखने को मिलेंगे। अभी Phase-4 की वीडियो बनाने के बाद थोड़ा दो चार दिन का गैप जाएगा, लेकिन उसके बाद आएगा अपकमिंग मूवीज के ऊपर अपडेट, जिसमें मैं मार्वल्स के रिलेटेड जितनी भी मूवीज है, चाहे वो Marvel Cinematic Universe की हो, चाहे वो सोनी स्पाइडरमैन यूनिवर्स की हो, चाहे वो एक्समैन सीरीज की हो, कोई भी सीरीज की हो जिसमें marvel कॉमिक्स के ऊपर रिलेटेड कोई भी फिल्म है उसका अपडेट अपकमिंग फिल्म्स का मैं आपको अगले वीडियो में दे दूंगा। फिलहाल चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक चीज बताना चाहूंगा, आप में से ऑलमोस्ट लोग जो फॉलो करते आ रहे हैं उनको पता होगा avengers एंड गेम के बाद फिल्म रिलीज हुई थी ब्लैक विडो, राइट, यानी वो Phase-4 की पहली फिल्म थी। लेकिन यहाँ पे ब्लैक विडो को हमने Phase-4 में नहीं रखा है क्योंकि टाइमलाइन वाइज उसकी जो कहानी है वो कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर के बाद की है, तो हमने उसको Phase-2 में रखा है क्योंकि मैं यहाँ पे पूरा टाइमलाइन वाइज फेज बता रहा हूँ, ना कि रिलीज डेट वाइज। तो देखते वक्त ये चीज ध्यान में रखिए। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। आपको सिक्सटी फिफ्थ नंबर पे देखनी है हेलस्ट्रॉम। अभी सिक्सटी फिफ्थ बोलने का रीजन भी यही है, वहां पे मैंने जो एक टाइमलाइन वाइज पूरा एक सीक्वेंस बनाया हुआ है उसमें सिक्सटी फोर्थ नंबर पे avengers एंड गेम के बारे में बताया था लास्ट वीडियो में। वहीं से शुरू करते हुए सिक्सटी फिफ्थ नंबर पे आपको देखनी है हेलस्ट्रॉम। अभी एक चीज और बता दूं कि जितनी भी सीरीज इस Phase-4 में रिलीज हुई है उनके सिर्फ सीजन 1 ही रिलीज हुए, तो मेरे को अलग से जाके सीजन 1 सीजन 2 बोलने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, जस्ट सिर्फ जो सीरीज का नाम है वही बताऊंगा। उसके बाद सिक्सटी सिक्स्थ नंबर पे आपको देखनी है लोकी। अभी लोकी में स्टार्टिंग में कुछ सीन आपको देखने को मिलेगा जिसमें marvel की जो फर्स्ट द avengers आई थी उसका कुछ सीक्वेंस देखने को मिलेगा, और उसके बाद जो मेन कहानी है वो यहाँ पे घटती है हेलस्ट्रॉम के बाद में, इसलिए हमने सीक्वेंस वाइज इसको यहीं पे रखा है। सिक्सटी सेवेंथ नंबर पे आपको देखनी है व्हाट इफ। व्हाट इफ एक बिल्कुल अलग पर्सपेक्टिव आपके माइंड में क्रिएट करती है, बहुत सारी जो भी टाइमलाइंस इधर उधर हुई है ना उसका एक जोड़ हो जाएगा। तो ये सीरीज देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद 68 नंबर पे आपको देखनी है वांडा विजन। तो गाइज अभी तक अगर आपने Doctor Strange in the Multiverse of Madness नहीं देखी है तो मैं आपको सलाह दूंगा सबसे पहले ये वांडा विजन देखिए, क्योंकि वांडा विजन की जो वांडा है उसका सबसे बड़ा अहम रोल डॉक्टर स्ट्रेंज का जो सिक्वल आया था उसमें है। और ये अभी जितनी भी सीरीज के बारे में आपको बता रहा हूँ उसके बारे में एक चीज बताना चाहूंगा कि Phase-3 तक जितनी भी सीरीज थी उसमें से बहुत मतलब नहीं के बराबर हिंदी डब हुआ है, लेकिन Phase-4 की ऑलमोस्ट सीरीज जो है उनका हिंदी डब आपको मिल जाएगा। क्योंकि ये वांडा विजन जो है उसका अभी तक डब आया नहीं है, लेकिन उनका कहना है कि ये साल के खत्म होते होते आ जाएगा। तो अगर आपने डॉक्टर स्ट्रेंज का पार्ट 2 नहीं देखा है तो उसको होल्ड पे रखिए, वांडा विजन देखिए, फिर आप डॉक्टर स्ट्रेंज देखिए अगर आप हिंदी में देखने वाले हो तो। इंग्लिश में आप अगर देख रहे हो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। सिक्सटी नंबर पे आपको देखनी है the Falcon and the Winter Soldier. Falcon और विंटर सोल्जर आपको पता ही है कि कैप्टन अमेरिका सीरीज जब हम देख रहे थे, जो भी फिल्में देख रहे थे, उसका ये एक हिस्सा थे और अभी इनकी इंडिविजुअल ये सीरीज है। avengers एंड गेम के बाद उनके साथ क्या होता है वो आपको इस सीरीज में देखने को मिलेगा। सेवेंटीथ नंबर पे आपको देखनी है स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम। वो होम कमिंग का भी सिक्वल है। बेसिकली जितनी भी अभी ये सीरीज और फिल्में आप देख रहे हो ना, आप समझ जाओ कि avengers एंड गेम का ये सब सिक्वल है कि उन कैरेक्टर्स का आगे क्या हुआ, ठीक है। उसके बाद सेवेंटी फर्स्ट नंबर पे इन्होंने एक पूरी नई नवेली एक फिल्म पब्लिक के सामने लाई जिसका नाम है Shang Chi and Legend of the Ten Rings. तो यहाँ पे ये एक बिल्कुल ही अलग कहानी है, मतलब इसका अब तक की जितनी भी हम फिल्में देखते आ रहे हैं या जितनी भी सीरीज देखते हैं उससे कोई कनेक्शन नहीं है। जिसको भी एक्शन पैक्ड पूरी फिल्म देखनी है, इसमें आपको पूरा धूम धड़ाका, मतलब इसका जो क्लाइमैक्स है उसमें जो एक्शन दिखाई गई है और उसमें जो वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है भाई वो खतरनाक था। इसके बाद 72 नंबर पे आपको देखनी है इटर्नल्स। अभी इटर्नल्स एक किसी बंदे की कहानी नहीं है, ये एक एलियन रेस है जो पिछले 7000 साल से सीक्रेटली हमारे धरती पे रह रही है और इनके पास भी बहुत खतरनाक वाली सुपर पावर्स है। तो आप भी, आप में से कई सारे लोगों के दिमाग में सवाल आएगा कि भाई जब थैनोस आया था तब थैनोस के साथ लड़ने के लिए ये इटर्नल्स क्यों नहीं आए, क्योंकि जिन्होंने इटर्नल्स को यहाँ धरती पे भेजा था उन्होंने ये चीज़ कहा था कि भाई तुमको सिर्फ और सिर्फ एक दूसरी नेगेटिव एलियन रेस धरती पे आई रहती है डेविएंट्स, सिर्फ उनसे जाके लड़ने का है, बाकी धरती पे क्या चल रहा है, कौन किससे लड़ रहा है, कौन क्या कर रहा है, उससे तुमको कोई ताल्लुक नहीं रखना है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे पूरा वो चीज़ रिवील किया है और यहाँ पे आपको इटर्नल्स और डेविएंट्स की पूरी फाइट देखने को मिलेगी और यहाँ पे कहानी में कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स भी है वो भी आपको देखने को मिलेंगे। तो इटर्नल्स के बाद सेवेंटी थर्ड नंबर पे आपको देखनी है स्पाइडरमैन। इसके बाद एक्चुअली आती है ऑफिशियली अगर आप Marvel Cinematic Universe के हिसाब से जाओगे तो स्पाइडरमैन नो वे होम। लेकिन वो फिल्म देखने से पहले अगर आप ये जो स्पाइडरमैन की पुरानी फिल्म है वो अगर मिस कर दोगे तो आपको नो वे होम देखते वक्त आपको कुछ मजा ही नहीं आएगा और आपको कुछ समझ ही नहीं आएगा कि ये कैरेक्टर्स आ कहाँ से रहे, इनका पुराना क्या कनेक्शन है, तो वो आपको समझ में आए इसलिए मैं बता रहा हूँ। सेवेंटी फोर्थ नंबर पे आपको देखनी है स्पाइडरमैन 2। अब तक की one of the best super hero film मानी जाती है। हालांकि यहाँ पे पीटर पार्कर की जो फर्स्ट में कहानी शुरू हुई थी वो एक मैरी जेन नाम के लड़के से प्यार कर रहा होता है। उस फिल्म के जो कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं उसके वजह से उसका एक दोस्त भी रहता है हैरी, उससे उसकी दुश्मनी हो जाती है। तो वो हैरी को भी आपको स्पाइडरमैन 2 में उसका एज अ दुश्मन बोलो या राइवल के रूप में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद इस फिल्म में आपको डॉक्टर ऑक्टोपस, जो आपने स्पाइडरमैन नो वे होम के ट्रेलर में जिनको देखा होगा, उनका आपको यहाँ पे इंट्रोडक्शन मिलेगा। फिर इसके बाद सेवेंटी फिफ्थ नंबर पे आपको देखनी है स्पाइडरमैन 3। स्पाइडरमैन 3 हालांकि क्रिटिक्स को इतनी पसंद नहीं आई थी लेकिन ऑडियंस को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। और इसमें आपको बहुत सारे, मतलब एक सुपर विलन नहीं है, इसमें दो तीन सुपर विलन है, उनके साथ आपको स्पाइडरमैन जब लड़ता है तो क्या-क्या चीज़ें होती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। उसके बाद हमें ऐसा लग रहा था कि स्पाइडरमैन का फोर्थ पार्ट आएगा, लेकिन उन्होंने क्या किया, स्पाइडरमैन 3 जो है वो वहीं पे फिनिश कर दिया और इन्होंने एक अलग यूनिवर्स तभी क्रिएट किया था जिसका नाम था द अमेजिंग स्पाइडरमैन। तो 76 नंबर पे आपको ये फिल्म देखनी है द अमेजिंग स्पाइडरमैन। अब यहाँ पे भी जो एक पीटर पार्कर है वो भी एक अलग पीटर पार्कर है, इसको आपको होम कमिंग वाला स्पाइडरमैन या फिर ओरिजिनल स्पाइडरमैन से कंपेयर नहीं करना, ये एक अलग ही कहानी है इसकी। नाम उसका भी पीटर पार्कर है, लेकिन इसके साथ कुछ अलग हादसे होते हैं। फिर सेवेंटी सेवेंथ नंबर पे आती है द अमेजिंग स्पाइडरमैन 2। तो भाई द अमेजिंग स्पाइडरमैन 2 का के साथ भी सेम हुआ जो स्पाइडरमैन 3 के साथ हुआ था। क्रिटिक्स को इतनी फिल्म पसंद नहीं आई थी, लेकिन ऑडियंस को पसंद आई थी। पर्सनली मुझे पसंद आ गई थी फिल्म। इसमें भी बहुत सारे सुपर विलन्स है, तो उसमें का भी एक सुपर विलन जो है वो आपको स्पाइडरमैन नो वे होम में आगे देखने को मिलेगा, तो इसलिए ये भी फिल्म आपको यहाँ पे देखनी है। अभी 78 नंबर पे आपको जो फिल्म देखनी है उसका नाम है वेनम। अभी जिन्होंने मेरी मूवीज वाली वीडियो देखी है वो लोग यहाँ पे नीचे जरूर कमेंट करेंगे कि भाई यहाँ पे अब तुम वेनम क्यों बोल रहे हो, क्योंकि मैंने फिल्म सेक्शन में वेनम को ऐड नहीं किया। तो भाई मेरे देखो, मैं तब सोच नहीं रहा था कि जो मतलब अलग-अलग कनेक्टेड वीडियोस है उनको भी यहाँ पे डालो, क्योंकि देखिए स्पाइडरमैन और अमेजिंग स्पाइडरमैन का डायरेक्ट नो वे होम में कनेक्शन है। डायरेक्ट मतलब वो कैरेक्टर्स लगभग एक डेढ़ घंटे तक फिल्म में है वो कैरेक्टर्स, तो उनके बारे में बताना जरूरी था और उनके बारे में आपको जानना जरूरी था, इसलिए बताया। लेकिन वेनम का जो कनेक्शन इन्होंने रखा है वो इतना ही सटल रखा है कि मतलब आप नहीं भी देखोगे ना वेनम और वेनम 2 तो भी चल जाएगा। लेकिन लोगों ने इतने कमेंट्स किए कि भाई आपने वेनम को भूल गए, आपने वेनम को क्यों नहीं ऐड किया, तो मैं बोला भाई चलो कोई बात नहीं, इस वीडियो में मैं सारी फिल्मों को ऐड कर लूंगा, जिनका छोटा सा भी कनेक्शन है उनको भी ऐड कर लूंगा। तो वेनम फिल्म जो है उसमें बेसिकली एक रिपोर्टर रहता है और वो कैसे वेनम उसके साथ मर्ज हो जाता है और वो कैसे वेनम बनता है, उसकी पूरी कहानी है। बहुत ही इंटरेस्टिंग फिल्म थी। इसको क्रिटिक्स ने पता नहीं क्यों ना पसंद किया, लेकिन मेरे को पर्सनली ये फिल्म बहुत पसंद है। मैंने लिटरली 2 बार देखी और दोनों बार उतनी ही अच्छी से एंजॉय की। इसके बाद सेवेंटी नाइन्थ नंबर पे आई थी Venom let there be carnage. बहुत सारे क्रिटिक्स का मानना यह था कि जो वेनम थी उससे इंप्रूवमेंट हुआ था इस फिल्म में, ऐसा लोगों का कहना था। लेकिन पर्सनली इस फिल्म के साथ मेरा उल्टा हुआ कि मुझे ऐसा लगा कि ओरिजिनल वेनम मैं और दो बार देख सकता हूँ क्योंकि मुझे मजेदार लगी थी। लेकिन वेनम 2 के पहले आधे घंटे में, मतलब डेढ़ घंटे की ये फिल्म है सिर्फ, और पहले आधे घंटे में सोच रहा हूँ कि इसमें कहानी है क्या, कुछ कहानी ही नहीं चल रही है। उसमें सिर्फ वो वेनम और जो हमारा मेन हीरो है उन लोग की बातचीत दिखाई है और उसमें कुछ कॉमेडी क्रिएट करने की कोशिश की, और जिसमें मेरे को ज़रा सी भी हंसी नहीं आई, क्योंकि जो चीज़ ऑलरेडी मैं वेनम में देख चुका हूँ वही आप मेरे को रिपीटेटेड दिखाओगे तो किसको मजा आएगा। लेकिन आपको ये देखनी क्यों है, क्योंकि इसका मैं रीजन बता दूँ। इसके पोस्ट क्रेडिट सीन में जो सीन है आप वो पहले मत देखना, ये फिल्म देखने के बाद ही देखना। उसका स्पाइडरमैन नो वे होम से कनेक्शन रखा है। वो क्या कनेक्शन है वो मैं बताऊंगा नहीं, वो जब आप ये फिल्म देखने के बाद पोस्ट क्रेडिट सीन देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और इसके बाद एटीथ नंबर पे आपको देखना है Spiderman no way home. Spiderman no way home के बारे में बताओ आपको, ये स्पाइडरमैन की एक एवेंजर है। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ ना ये आपको एक्सप्लेन कर नहीं सकता, क्योंकि एक्सप्लेन करने जाऊंगा तो मजा नहीं आएगा। आप पूरी फिल्म देखोगे ना तो आप बोलोगे कि अब तक की जितनी भी स्पाइडरमैन की फिल्म बनी है सबसे बेस्ट ये है। लेकिन पुरानी फिल्में देखे बगैर अगर आप ये फिल्म डायरेक्ट देखोगे तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा और कुछ मजा नहीं आएगा।
पर पर्सनली किसी को भी, जो भी स्पाइडरमैन फैंस है उनको पूछोगे तो वो यही कहेंगे ये सबसे बेस्ट फिल्म है। इस फिल्म के बारे में तो कुछ नहीं बोलूंगा मैं, लेकिन इसमें पोस्ट क्रेडिट सीन है ना, उसमें वेनम का कुछ दिखाया है। क्या दिखाया है मैं बताऊंगा नहीं, क्योंकि वो मैंने मेरी वेनम एंड मॉर्बियस वाली जो वीडियो थी पुरानी, आप देख सकते हो मेरे चैनल पे जाके, उस पर एक्सप्लेन किया है। अब वहां पे पूरा स्पॉइलर मिलेगा आपको। अगर आपने वेनम और स्पाइडरमैन नो वे होम नहीं देखे तो वहां पे जाके स्पॉइलर मत देखना। अगर देखा है आपने वेनम 2 और स्पाइडरमैन नो वे होम और आपको वो पोस्ट क्रेडिट सीन्स क्या थे तो समझ में नहीं आए होंगे, तो जाके आप वो वेनम एंड मॉर्बियस वाला वीडियो देखो। इसके बाद 81 नंबर पे आपको देखनी है मॉर्बियस। अभी हालांकि ये कौन से टाइमलाइन में आती है, क्या है, इसका मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा था। और वेनम के ही यूनिवर्स का ये एक हिस्सा है, इसलिए मैंने इसको नो वे होम के बाद में रख दिया। 82 नंबर पे आपको देखनी है हॉक आई। ये तीरंदाज है जो पूरी avengers फिल्म में आपको देखने को मिला, उसकी कोई इंडिविजुअल फिल्म बाद में कभी आई नहीं, तो उन्होंने डायरेक्ट उसकी यहाँ पे सीरीज बनाए हैं और avengers एंड गेम के बाद वाली इसकी कहानी आगे क्या बढ़ती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। 83rd नंबर पे आपको देखनी है मून नाइट नाम की एक सीरीज। इसके बाद 84th नंबर पे आपको देखनी है फिल्म एक्समैन। ये भी एक आपके लिए थोड़ी चौंकाने वाली बात होगी कि भाई यार एक्समैन कहाँ से आ गई, एक्समैन का क्या कनेक्शन है। तो अब तक मतलब देखा जाए तो कुछ कनेक्शन था भी नहीं। Doctor Strange in the multiverse of madness, उस फिल्म के लिए आपको एक्समैन का पहला पार्ट एटलीस्ट देखना जरूरी है। हाँ, अगर आप पूरी एक्समैन की सीरीज देखना चाहते हो उसके पहले, तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना के रखी है, उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वो भी पूरी अगर देखनी है सीरीज तो देख सकते हो, लेकिन एटलीस्ट आपको एक्समैन का फर्स्ट पार्ट देखना जरूरी है। और एटी फिफ्थ नंबर पे आपको देखनी है Doctor Strange in the multiverse of madness. Spiderman no way home में डॉक्टर स्ट्रेंज ने एक स्पेल कास्ट किया था और जिसके वजह से एक मल्टीवर्स क्रिएट होता है और उस मल्टीवर्स क्रिएट होने का भुगतान डॉक्टर स्ट्रेंज को इस पार्ट में झेलने को मिलता है। इतने ज्यादा मल्टीवर्स क्रिएट होते हैं और उसके बाद क्या-क्या कांड होते हैं वो आपको पूरे देखने हैं। तो आप इस फिल्म को देखिए। इस फिल्म के बारे में कुछ भी नहीं बताऊंगा, सिर्फ इतनी चीज बताऊंगा कि अगर आप इंग्लिश में अगर वांडा विजन समझ सकते हो तो आप वांडा विजन देख के इसको देख लीजिए, और अगर आप इंग्लिश नहीं समझते हो तो वांडा विजन का कुछ ही दिनों में हिंदी डब आने वाला है, इतना तो मुझे पता है। वो जब आएगा वो देख के ये फिल्म देखिए, ज्यादा बेहतर रहेगा। इसके बाद एटी सिक्स्थ नंबर पे आपको देखनी है मिस मार्वल सीरीज, और इसके बाद एटी सेवेंथ नंबर पे आपको देखनी है और लव एंड थंडर। क्रिश्चियन बेल ने विलन का रोल किया था और बहुत सारे लोग उत्सुक थे कि जिसने बैटमैन में एज ए हीरो रोल किया था डार्क नाइट वाली सीरीज में, उसको आज हम विलन देखेंगे और उस एक्टर की भाई बात ही अलग है। लेकिन इस फिल्म ने रियली बहुत सारे लोगों को डिसअपॉइंटेड किया। मतलब जो थॉर के फैंस थे वो भी डिसअपॉइंटेड हुए और जो क्रिश्चियन बेल के फैन थे वो भी डिसअपॉइंटेड हुए। मतलब एक अच्छे विलन को तुम अच्छे तरीके से पेश कर सकते थे, वो इन लोगों ने नहीं किया और थॉर की एंडिंग की वजह से बहुत सारे लोग नाखुश थे। लेकिन क्या कर सकते हैं, आपको अगर थॉर पूरी आप देखते आ रहे हो तो आपको ये पार्ट देखना ही पड़ेगा। तो अभी ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो बनाने तक इतनी ही फिल्में और सीरीज रिलीज हो चुकी है। तो अभी इसके बाद Phase 4 की और 5 फिल्में और सीरीज बची हुई है, जिसके बारे में मैं यही वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। हालांकि मेरी अपकमिंग वाली जो वीडियो आएगी उसमें भी मैं इसका मेंशन करूंगा, क्योंकि ये अभी के लिए फिलहाल के लिए तो अपकमिंग है, लेकिन अगर कोई बंदा Phase 4 सिर्फ सर्च करके देखेगा तो उसको पूरी Phase 4 की फिल्में और सीरीज पता होनी चाहिए। इसलिए ये भी फिल्म्स और सीरीज मैं आपको रिलीज डेट वाइज अभी बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मुझे टाइमलाइन क्या है क्या नहीं है वो पता नहीं है। वो जब रिलीज होंगी उसके बाद टाइमलाइन का हमको पता चलेगा, राइट। 88 नंबर पे आपको देखनी है I am ग्रूट। अगर आपने गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी देखी होगी तो गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी में एक ग्रूट नाम का जो पेड़ रहता है उसकी ये प्रीक्वल कहानी बोल सकते हो आप, हाँ, क्योंकि इसमें बेबी ग्रूट दिखाया है। एनिमेटेड पूरी सीरीज आएगी, ये एक शॉर्ट फिल्म्स की सीरीज है तो ये ज्यादा बड़ी नहीं होगी, 5-10 मिनट के एपिसोड्स है इसमें और उसके बाद एपिसोड्स है। इसके बाद एटी नाइन्थ नंबर पे आने वाली है 17 अगस्त को She Hulk attorney at law नाम की एक सीरीज। तो यहाँ पे अब तक हम लोग हल्क को एज अ मेल हल्क देख रहे थे, तो यहाँ पे अभी हमको एक शी हल्क करके एक नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हो रहा है। तो इनकी क्या कहानी है, मतलब भाई ट्रेलर देखे तो मेरे को मजा आया, कोई कुछ तो अलग देखने को मिलने वाला है। इसके बाद नाइनटीथ नंबर पे आने वाली है अनटाइटल्ड हैलोवीन स्पेशल। अभी ये अनटाइटल्ड मतलब इसको अभी तक इन्होंने टाइटल नहीं दिया है, लेकिन हैलोवीन स्पेशल है। इसका मतलब देखिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को हैलोवीन आता है, के हिसाब से ये 31 अक्टूबर को आएगा। नाइन्टी फर्स्ट नंबर पे फिर आने वाली है ब्लैक पैंथर वाकांडा फॉरएवर। इस फिल्म का अभी हाल ही में टीजर रिलीज हुआ था और सबने बहुत इस टीजर को पसंद किया था। और इसमें हमारे पुराने ब्लैक पैंथर, जो ओरिजिनल ब्लैक पैंथर फिल्म थी, उसके चैडविक बोसमन इस फिल्म में आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि avengers एंड गेम के बाद उनकी कैंसर की वजह से मौत हो चुकी है, तो इस वजह से वो इस फिल्म में नहीं है। तो अभी एक बहुत बड़ी सस्पेंस वाली बात यह है कि भाई अभी जो ब्लैक पैंथर का कैरेक्टर है वो एक्चुअली उस फिल्म में कौन निभाएगा। टीजर में भी इन्होंने कुछ क्लियर नहीं किया है, पूरा सस्पेंस बना के रखा हुआ है कि भाई पब्लिक आए थिएटर में देखे और फिर पब्लिक को पता चले। खाली एक देखिए आप ट्रेलर भी देखोगे तो ट्रेलर में एक छोटा सा देखिए ये ऐसा हाथ निकला हुआ और ऐसा अलग ही पोस्टर में ये खाली कैरेक्टर को दिखाया गया है। ये भी नहीं समझ आ रहा है कि ये मेल कैरेक्टर है कि फीमेल कैरेक्टर है। ट्रेलर देखे तो बड़ा मजा आ रहा है कि फिल्म देखने में बड़ा मजा आने वाला है। इसके बाद 92 नंबर पे आती है the Guardians of the Galaxy holiday special. तो अभी आपको एक चीज तो पता ही चली होगी कि नहीं पता है, मैं आपको बता देता हूँ। गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी का वॉल्यूम 3 आने वाला है, उसके रिलेटेड कुछ कनेक्शन बनाने के लिए इन्होंने एक टेलीविजन फिल्म ये छोटी सी बना रहे हैं। अभी कितने मिनट की होने वाली है, आधे घंटे की होने वाली है, एक घंटे की होने वाली है, कुछ इन्होंने इसमें यहाँ पे भी डिस्क्लोज नहीं किया है। और इसको हॉलीडे स्पेशल नाम दिया है। तो हॉलीडे स्पेशल यानी दिसंबर को रिलीज होगी, तो मेरे हिसाब से या तो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को रिलीज होगी या ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बीच में कभी भी रिलीज हो जाएगी। तो बाकी आपको ये वीडियो देखने में कैसा लगा, इस वीडियो के बारे में ओपिनियन जरूर मेरे को कमेंट सेक्शन में लिखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।